हाई गाईज नमस्तिकेंच और वेलकम बैक टो माई चैनल आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करने वाले हूं हैर के रूटीन तो यह वाला जो हैर के रूटीन है ना इसमें मैंने सारी चीजें होममेड यूज की है यानि की DIY आप बोल सकते हैं और मैं अपके साथ एक ऐसा ओयल भी शेयर करने वाले हूं और हाँ यह बिल्कुल भी स्पॉंसर वीडियो नहीं है यह जो ओयल है वो मैं काफी टाइम से यूज कर रही हूं और इसके जो रिजल्ट है वो मुझे बहुत ही अच्छा मिला है इससे म आपके लिए बहुत ही हैल्फुल रहेगा बालों की सारे प्रॉब्लम्स को खतम करने में मदद करेगा तो वीडियो पूरा देखनो और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना गाइस चलिए वीडियो स्टार्ट करता है दूस्तो सबसे पहले तो आप उठके खाली पेट है न एक नारियल पानी पीलो उससे क्या होगा कि आप हाइड्रेट रहोगे पूरे दिन और ये बालों को भी हैल्दी बनाने में हैल्प करता है बालों से जो ड्राइनेस होती है न उससे भी दूर करेगा इसमें विटामिन मिनरल्स एन विटामिन सी भरपूर होता है जो बालों को मजबूत करने में हैल्प करता है ये बालों का ग्रूथ भी बढ़ाने में मदद करेगा और डैमेज हैर की प्रॉबलम को भी ये दूर करने में मदद करेगा और हमारा जो स्कैल्प होता है न उससे भी हैल्दी करने म यह help करेगा और हमारे pH level को भी balance करेगा और यह एक natural conditioner का भी काम करता है जो मैं oil के बारे में बात कर रहे थी ना तो यह महा ब्रिंगराज hair oil और गाइस लोग मुझे ऐसा भी बोलते हैं और अपलाई करते हूं ना तो hair fall की problem बहुत ही ज्यादा होती है तो गाइस इसकी जो reason है ना वह मैं आपके साथ share करना चाती हूं कि आप बालों में बहुत ज्यादा oil लगाते हो ना उसके कारण भी यह तकलीफ होती है और क्या होता है ना कभी-कभी कि हमारे बाल बहुत ज्यादा उलचे हूए होते है उस पे आप oil लगाते हो तो उसके कारण भी यह problem हो सकती है क्योंकि oil लगाने के बाद हम tangles remove करते है तो hair fall बहुत ही ज्यादा होता तो आपको क्या करना है कि oil लगाने से पहले ही आपको tangles को remove कर देना है और oil लगाने की technique से भी hair fall हो सकता है क्योंकि लोग है ना क्या करते कि oil इस तरीके से लगाते है ना कि बाल इतने ज्यादा उलच जाते है तो उसके कारण भी hair fall हो सकता है कुछ oil ऐसे भी रहते है जो chemicals वाले ज्यादा होते है वो हमारे बालों को suit नहीं करते है तो उसके कारण भी hair fall हो सकता है अगर अपने बालों को dry रखा है, उसके बाद आप oil लगाते हो, अब dry बालों को लेके बाहर निकलते हो, उसके कारण पूरे बालों में dirt हो जाता है, pollution के कारण, उसके बाद अगर आप oil लगाते हो ना, तो भी आपको hair fall की problem हो सकती है, low quality का oil use करने से भी ये problem मैंने देखी है, क्योंकि इसमें harmful chemicals होते हैं, जो scalp को damage कर देते हैं, oil लगाने के बाद जब hair wash अच्छी तरीके से नहीं किया जाता है ना, तो भी ये problem हो सकती है, क्योंकि बालों में oil रह जाता है, जो dirt को हमारे बालों में build up करता है, इसके कारण भी ये problem होती हो, तो ये सारे चीज़े आप त्यान रखो, तो आपकी hair fall की problem बहुत जादा कम हो सकती है, oil लगाने के बाद आप इसे overnight भी रख सकते हो, या फिर अगर आप घर में ही हो, तो इसे पूरा एक दिन भी रख सकते हो, उसके बाद दूसरे दिन आप hair को wash कर लीजिए, ये oil लगाने के बाद जब आप hair wash करोग अब हम hair mask बनाने वाले है, तो आपको उसके लिए एक तांबे का बर्तन लेना है, जो इस तरीके का दिखेगा, या फिर आप तांबे की कोई भी कटोरी भी ले सकते है, उसके अंदर आपको है ना दही आड़ करना है, आप आपके hair length के इसाब से दही को आड़ कर लीजिए, मैं मेरे hair length के इसाब से दही को आड़ कर रहे हूं, रूम टेंपरेचर में ही रखना है, पांच दिन के बाद या फिर आप वन वीक भी इसे रख सकते हैं, तो मैंने पांच दिन इसे रखा था और उसके बाद आप देखोगे ना तो ये कुछ ऐसा green green हो जाएगा, उसके बा आप ये mask लगाऊगे ना तो उसकी problem आपको दीरे-दीरे कम दिखाई देगी, और आप इसे week में एक बार यूज कर सकते हैं, और इसे apply करने के बाद आपको इसे 1-2 गंटा रखना है, उसके बाद आपको hair wash कर देना, तो जब भी आप ये mask लगाऊँ ना उसके बाद आप natural वाला शैंपू यूज कर सकते हैं, तो नैचरल शैंपू के लिए आपको एक चमच आवला पावडर, एक चमच रीठा पावडर और एक चमच शिकाकाई पावडर, और इसमें थोड़ा सा liquid warm water लेना है, और इसे अच्छे से mix कर देना है, जब भी आप इसे यूज करो ना त लगा दीजिए, तो इसमें ज़्यादा फोम नहीं होगा, लेकिन ये आपके स्केल्प से जितनी भी घंदेगी होगी उसे दूर कर देगा, डेंडर्फ की प्रॉब्लम को भी हटाएगा, और इंफेक्शन हो गया, उसकी प्रॉब्लम को भी हटाने में हेल्प करेगा, अगर उसके बाद हम हैर सिरम बनाने वाल हैं, तो हैर सिरम के लिए आपको 4-5 चमच अलोगरा जल लेना है, नेयच्रिल अलोगरा जल भी यूज कर सकते हैं, उसके अंदर 2 चमच कोकोनेट ओल एड करना है और को बांबू एसेंशल ओल यूज करना है, यह आपको एमेसून पे मिल जाएगा मैं link share कर दूंगी इसे अच्छे से mix करो जब आप इसे mix करो के ना तो यह ऐसा white हो जाएगा तब तक आपको इसे mix करना है और इसे container में आप इसे बहर दीजिए और इसे जब भी आप यूज करो ना तो इसे room temperature में ही रखो आपको ऐसी जगापे नहीं रखना है कि जहाँ पर दूप आती हो ठीक है उसके बाद इसे बालों के लेंथ में अपलाई कर देना है और एक अच्छी बात यह है कि आप इसे एक hair mask की तरह भी use कर सकते है वीक में एक बार जब आप इसे use करोगे ना तो आपके जो बाल बहुत ही manageable लगेंगे और एक natural shine भी आपको दिखेगी तो आप hair serum के लिए यह natural अला serum बना सकता है गाइस अब हम बालों को trim करेंगे तो हमें क्या होता है कि जब हम hair salon में जाते ना तो trim जब हम करते ना वह लोग कुछ ज्यादा ही हमारे बाल कर देते तो आप इस तरीके से process कर सकते है घर पे ही आपको जैसे में वीडियो में दिखा रहे हूं तो rubber को इस तरीके से आपको तीन पार्ट में बालों में लगा देना है जिससे क्या होगा कि आपके बाल महलब सीधे हो जाएंगे तो आपको बाल ट्रिम करने में easy रहेगा तो अगर आप चाहते हो कि इतने ज्यादा बाल नहीं कट करने है तो मन्त में एक बार बालों को ट्रिम इस तरीके से आप कर सकते है यह बाल में नीची जो पूछ जैसी दिख रही है न वह नहीं दिखेगी और damage बाल निकल जाएंगे तो जब भी आप बालों को खुला रख तो कैसी लगी वीडियो कॉमेंट करके ज़र बताना एंड सब्सक्राइब कर देना अगर नहीं किया है तो एंड बैल आइकन दबा देना तो नौटिफिकेशन आपको मिल जाए मिलते हैं बहुत ही जड़ी नहीं वीडियो के साथ तब तक के लिए बाबाई टेक केर